और अंगाबाद में बिधवा को प्रेम प्रसंग में दर्दनाक मौत मिली महिला प्रेगनेंट हो गई, जब उसने प्रेमी को यह बात बताई तो उसे घुमाने ले गया अपने दो दोस्तों के साथ मिलकर गला काटकर हत्या कर दी महिला की पहले से ही चार बेटिया थी, पुलिस ने प्रेमी और उसके दो साथियों को गिरफतार कर लिया है महिला नीलम, उम्र 37 वर्स, रफी गंजिताने छेत्र की रहने वाली थी पुलिस आरोपी से पूछ नाच कर रही है, दर असल नीलम के पती की मौत 6 साल पहले हुई थी महिला की चार बेटिया है, पती की मौत के बाद से ही महिला का प्रेम प्रसंग गोह थाना छेत्र के सोहल पुरा गाउन निवासी कौसल दास उम्र 40 वर्स से चल रहा था इस बीच महिला प्रेंगनेंट हो गई, महिला ने यह जानकारी अपने प्रेमी को दी, इसके बाद वो महिला को रास्ते से हटाने की प्लैनिंग करने लगा नितिका की सबसे बड़ी बेटी की शादी हो चुकी है, दूसरी बेटी की उम्र करीब 11 साल है, जबकि तीसरी की उम्र 10 वा चौती बेटी की उम्र 8 साल है सबसे छोटी बेटी सोमवार को मा के साथ ही गई थी उसने बताया कि मा की तवियत खराब थी लिहाजा वे फुआ के घर जापी गाउं में पैसा लेने गई थी लेकिन वहाँ पैसा नहीं मिला इसके बाद वे लोग सोहल पुरा आरोपी कौसल के घर पहुंची वहीं रात में इसके बाद मंगलवार को गाउं के ही एक खेत में महिला का सब मिला पुलिस ने कौसल और उसके दो साथियों को गिरफतार किया है तब जाकर हत्या का खुलाशा हुआ विध्वा महिला की बेटी ने आगे बताया कि मा घर के बरामदे में सो गई वहीं हम अंदर सो गएं सुबह जब जागे तो कौसल की मा बोली कि तुम्हारी मा भाग गई है फिर कौसल ने उसे गाड़ी में वैठा दिया फिर रफी गंजबह पहुंची इसके बाद फिर वा लाओं ने बताया कि तुम्हारी मा को किसी ने मार कर फेक दिया है मंगलवार की दोपहर गो थाना पुलिस मुंजहर पंडुकी गाओं के बधार से विध्वा महिला के सिर कटा शब बरामत किया था इसके बाद पुलिस तहकीकात कर रही है जाच के दौरान ही सबसे सौ मीट दूर जाडियों से महिला के सिर कटा शब पुलिस ने बरामत किया था बच्ची गोधाना पहुंची और सबका सिनाक्त की एक खौसर के साथ में प्यार उर करती थी किया कि इतना दिनों से लगा च्छे में साल पर हो गया तो हत्या वही किया है हत्या हो ही किया है